नमस्कार, लेट्स टेक अ सेल्फी पाडवा के लिए एक special menu design किया गया है In fact, मैं restaurant के अंदर तो जाओंगी ही लेकिन हाँ, साथ ही यहाँ पर एक गुड़ी रखी गई है तो मैं आपको एक गुड़ी की significance के बारे में बताती हूँ कि it is considered as a sign of prosperity and good days to come तो हम महाराश्च्रिंस गुड़ी पाडवा के बग, in fact, घरों के बाहर इस तरहा कि गुड़ी उभारते है typically orange, red या फिर इस तरहा से green cloth में इसे उभारा जाता है और साथ ही इसके उपर रखा जाता है कलश, चाहे वो चांदी का हो या फिर copper का तो ये है गुड़ी का significance लेकिन हाँ भूख बहुत तेज लगी है तो अंदर जाकर देखते हैं कि restaurant South of विंद्याज में गुड़ी पाडवा के लिए खास कर क्या पक रहा है वैसे तो खाने में नए साल की यानि गुड़ी पाडवा की शुरुआत हम नीम के पत्ते और गुड़ खाकर करते हैं ऐसा कहा जाता है कि नीम के पत्ते और गुड़ से शुरुआत करने में यानि नए साल की शुरुआत करने के बाद जो नया साल है उसमें सारी बिमारिया आप से दूर ही रहेंगी लेकिन पेट पूजा के लिए केवल नीन के पत्ते और गुड़ खाना काफी नहीं है तो एक्चल पेट पूजा करने के लिए क्या-क्या है मेन्यू में आज जाकर शेफ तेजस से बात करते हैं दिखते हैं कि वो बना क्या रहे है नमस्कार शेफ तेजस तो तयारी बिलकुल एकडम जम कर लग रही है तो लाइफ काउंटर के में इस साइट से आप से बात करूं कि अंदर आकर बात करूं बिलकुल में अंदर आ जाती हूँ तो मैं लाइफ काउंटर की इस तरफ तो आ गई अभी शेफ टीजस मुझे बताएंगे कि आज मेन्यू में क्या-क्या है तो मैन्यू में है भरले ली वांगी वालाचा भेड़ा मट की उसर बड़ाटेची सुकी भाजी पुरन पोड़ी श्रीखन और फ्रेश पूरी डिलिशिस सबसे पहले कौन सी सबजी वालाचा भेड़ा बनाएंगे सबसे पहले हम लेंगे सौफ, चौप डानियंस, सौल्ट, धनिया पाउडर, सर्सो, मस्टर्ड, जीरा, क्यूमिन सीज, कड़ी पता करी लिव्स, हिंग, असफोइटेड़, फ्रेश धनिया पता है, चौप करके रखा है, कोरियंडर लिव्स, ग्रेटेट कोकनट, चौप ग